नमस्कार दोस्तों, Teachersin में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे Lakshmibai National Institute of Physical Education LNIPE Gwalior and Guwahati में जो वैकेंसी है कुछ टीचिंग पोजीशन के लिए और नॉन टीचिंग पोजीशन के लिए, आज हम इसके बारे में डिस्कशन करेंगे। चलिए हम चलते हैं नोटिफिकेशन को। तो यह है उसका notification, Lakshmibai National Institute of Physical Education Gwalior. Actually ये एक डीम्ड यूनिवर्सिटी है, Government of India, Ministry of Youth Affairs and Sports, advertisement for the teaching and non teaching post. तो चलते हैं, हम देखते हैं क्या क्या टीचिंग पोस्ट में वैकेंसीज है। यहाँ आप देख सकते हो टीचिंग पोस्ट मेंशन किया हुआ है, यहाँ बहुत सारा वैकेंसी दिया गया है। First associate professor in physical education, assistant professor in physical education, assistant professor in physical education, ये गुवाहाटी में है, ये दोनों पहला वाला दो ग्वालियर में है, ये गुवाहाटी में है। Assistant professor in physical education lean vacancy, ये भी गुवाहाटी में है। उसके बाद assistant professor in exercise psychology, ये ग्वालियर में है। Assistant professor in health education Gwalior में है। Assistant professor in medicine female Gwalior में है। Assistant professor in physiotherapy Gwalior में है। Then university assistant librarian Gwalior में। ऑन रिजर्व में आप यहाँ देख सकते हो assistant professor in physical education में चार पोस्ट वैकेंसी है, उसके बाद एक एक करके है। एससी में एक पोस्ट, यहाँ भी एससी में, ओबीसी। सो टोटल यहाँ आप देख सकते हो टोटल पोस्ट यहाँ एक चार एक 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 एक। तो चलते हैं देखते हैं नॉन टीचिंग पोस्ट में क्या क्या वैकेंसी है। यहाँ का रजिस्टर का एक वैकेंसी है तो जनरल कैटेगरी में, फाइनेंस ऑफिसर भी एक वैकेंसी है जो जनरल कैटेगरी में, डिप्टी रजिस्टर एक वैकेंसी है जो बैकलॉग का है वो आपको मिलेगा ओबीसी कैटेगरी में, एंड असिस्टेंट रजिस्टर एक वैकेंसी है ये आपको मिलेगा पीडब्ल्यूडी कैटेगरी में। तो चलते हैं नीचे देखते हैं क्या है इसका details. Details of eligibility, qualification Q, essential qualification, desired qualification. चलते हैं नीचे। First associate professor in physical education, इसके लिए जो मेंशन किया हुआ है good academic record with PhD degree in PhD degree आपको चाहिए, master degree in 55% marks, specialization at the master level in any of the following games like volleyball, kabaddi, tennis, handball and badminton, और डिप्लोमा और PG diploma in sports coaching in any of the above games. तो ये जो गेम्स मेंशन किया हुआ है इसमें आपका पीजी या पीएचडी होना ज़रूरी है या डिप्लोमा और पीजी डिप्लोमा होना ज़रूरी है, उसके साथ आपका पीएचडी होना ज़रूरी है।
ये minimum of eight years of experience यहाँ मेंशन किया हुआ है, मिनिमम आठ साल का एक्सपीरियंस चाहिए। टीचिंग एंड और रिसर्च, टीचिंग और रिसर्च में मिनिमम पाँच साल का, एट, आठ साल का एक्सपीरियंस होना बोला बहुत ज़रूरी है। तो चलिए नीचे चलते हैं। Assistant professor in physical education, यहाँ आप देख सकते हैं वही सेम रिक्वायरमेंट है, master degree with 55% marks, specialize in master level of any of the following games, table tennis, gymnastics, badminton, judo, handball, basketball, women, athletics, tennis, wrestling, basketball, yoga, volleyball. Requirement भी वही सेम है। यहाँ पीएचडी मेंशन नहीं किया गया है, यहाँ आपको सिर्फ master degree means PG level चाहिए, डिप्लोमा और PG diploma in sports coaching in any of the above games. Besides fulfilling the above qualification, the candidate must have cleared the national eligibility test. और इसके लिए आपको नेट, सेट या एसएलईटी आपको क्लियर करना बहुत ज़रूरी है। हाँ, यहाँ पे एक देख सकते हो, यहाँ जो मेंशन किया हुआ है फर्स्ट रिक्वायरमेंट ये एकेडमिक लेवल थर्टीन वन है और यहाँ जो एकेडमिक लेवल है ये आपका टेन है, आप यहाँ देख सकते हो। तो इसके लिए आपको एक्चुअली पीएचडी की ज़रूरत नहीं है, इसके लिए आपको नेट, सेट या एसएलईटी का ज़रूरत है। तो चलिए नीचे चलते हैं। एक्सरसाइज फिजियोलॉजी में जो है master degree with 55% marks, besides fulfilling the qualification, NET SET और एसएलईटी चाहिए। यदि आप पीएचडी करते हो तो वो भी बहुत अच्छा है। हाँ, यहाँ और एक चीज़ यहाँ मेंशन किया है, the PhD degree of the candidate has been awarded in a regular mode. The PhD thesis has been evaluated by at least two external examiners. An open PhD viva of the candidate has been conducted. Means आपका वाइवा खत्म होना चाहिए, आपका पीएचडी डिग्री रेगुलर होना चाहिए और मिनिमम टू एक्सटर्नल एग्जामिनर्स के द्वारा ये इवैल्यूएटेड होना चाहिए। The candidate has published two research papers from his her PhD work. Minimum दो रिसर्च पेपर आपको पब्लिश करना चाहिए। The candidate has presented at least two papers based on his her PhD. ठीक है, चलते हैं नीचे। The PhD degree has been obtained.
Assistant professor health education, assistant professor medicine female के लिए है, एमबीबीएस, ये भी आपका एकेडमिक लेवल टेन है, MBBS with post graduation in medicine from recognised medical institute, three years of teaching experience. यहाँ आप देख सकते हो, यहाँ three years teaching experience mention किया हुआ है आज सीनियर रेसिडेंट और ट्यूटर। हाँ, इसके लिए यहाँ मेंशन किया है this post will have teaching as well as the medical duties. Then इसके बाद चलते हैं assistant professor in physiotherapy, assistant professor in physiotherapy academic level ten है, bachelor's degree in physiotherapy. This post will have duties of physiotherapist and teaching. ये पोस्ट में आपको फिजियोथेरेपिस्ट का काम करना है, उसके साथ भी आपको पढ़ाना है। इसके लिए सिर्फ आपको बैचलर्स डिग्री चाहिए या मास्टर डिग्री है तो अच्छा है। यूनिवर्सिटी असिस्टेंट लाइब्रेरियन चलते हैं, उसका requirement master degree in library science, information science and documentation science और an equivalent professional degree with at least fifty five percent mark. ये consistently good academic record. Besides fulfilling the above qualification, the candidate must have the cleared the national eligibility test. इसके लिए आपका नेट सेट होना बहुत ज़रूरी है और यदि आप पीएचडी करते हो तो भी अच्छा है, आप इसके लिए एलिजिबल हो। बाकी सेम रिक्वायरमेंट यहाँ मेंशन किया गया है, रेगुलर मोड में होना चाहिए पीएचडी, दो एक्सटर्नल एग्जामिनर्स के द्वारा इवैल्यूएट होना चाहिए और वाइवा भी खत्म होना चाहिए। उसके बाद आपको आ गया जो नॉन टीचिंग पोस्ट, जैसे कि रजिस्टर। रजिस्टर के यहाँ मेंशन किया है फॉर फाइव इयर्स टेनर और attending superannuation of sixty two years, sixty two years से कम होना चाहिए, मास्टर डिग्री और at least fifteen years of experience as assistant professor in the academic level eleven and above और with eight years of service in the academic level twelve and above including the associate professor along with the experience of educational administration. और इसके साथ comparable experience in the research establishment and और other institute of higher education और fifteen years of administrative experience of which eight years shall be a deputy registrar. उसके बाद फाइनेंस ऑफिसर के लिए जो वैकेंसी है, Appointment from the panel names of the bank director, finance officer, और आप यहाँ देख सकते हैं डेप्यूटी रजिस्टर, वही सेम रिक्वायरमेंट यहाँ मेंशन किया हुआ है। तो चलिए हम उस अभी देखते हैं कि इसका असिस्टेंट रजिस्टर भी वही सेम मास्टर डिग्री चाहिए। मैं इसका लिंक आपको दे दूंगा, नो आ, आप इसको डाउनलोड करके थोड़ा देख लेना डिटेल्स में। जनरल इंस्ट्रक्शन आप यहाँ देख सकते हो, online payment of the application fee and the submission of field in the application. अब यहाँ देख सकते हो अनरिजर्व्ड एंड ओबीसी के लिए जो एप्लीकेशन फ़ी है वो वन थाउजेंड रुपीज़ है और उसके साथ थ्री हंड्रेड रुपीज़ जो यहाँ मेंशन किया है पोर्टल चार्जेस जो नॉन रिफंडेबल है। उसके साथ साथ जो S C S T P W category के लिए कुछ एप्लीकेशन चार्ज नहीं है, उनको सिर्फ थ्री हंड्रेड रुपीज़ देना पड़ेगा पोर्टल चार्जेस के लिए। ये आप देख सकते हो the application are advise to submit online application, ये सारे के सारे ऑनलाइन एप्लीकेशन होगा, कुछ हार्ड कॉपी या कुछ सॉफ्ट कॉपी ऑफलाइन की कुछ प्रोसीजर यहाँ नहीं है। इंस्टीट्यूट में ऑफर पोस्ट कैंडिडेट ऐसा कुछ डिटेल्स नहीं है। हाँ, यहाँ एक मेंशन किया हुआ है, आप देख सकते हो इलेवेंथ नंबर में, selection will be made on the basis of the candidates previous record and their performance in the interview. इसका मतलब आपका प्रीवियस रिकॉर्ड और इंटरव्यू के बेस पर आपका सिलेक्शन होगा। हाँ, यदि आप कहीं काम कर रहे हो अभी तो आपको एक नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट भी आपको देना पड़ेगा। और यहाँ एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ यह मेंशन किया गया, आप यहाँ देख सकते हो उसका जो लास्ट डेट है एप्लीकेशन सबमिशन का ये है थर्टीथ मई टू थाउजेंड ट्वेंटी। ये आपको याद करना है, इसका लास्ट डेट है थर्टीथ मई टू थाउजेंड ट्वेंटी। तो चलिए हम अभी चलते हैं उसका website में, website में चलते हैं और उस देखते हैं कि क्या है। तो मैंने यहाँ मेंशन किया है, आप देख सकते हो Lakshmibai national institute of physical education Gwalior, search button में क्लिक करते हैं तो ये जो पहला वाला है ये उसका website है। मैं website का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप ये डायरेक्ट जाकर यहाँ देख सकते हैं। तो हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो हम यहाँ आ गए Lakshmibai national institute of physical education Gwalior का website में। तो हम चलते हैं नीचे, आप यहाँ देख सकते हो ये उसका नोटिफिकेशन है। हम चलेंगे नोटिफिकेशन में। यहाँ आप देख सकते हो advertisement for the teaching and non teaching post twenty one four twenty twenty. तो हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे, ये रीड मोर पे। ये आप देख सकते हो ये नोटिफिकेशन आपको दोनों ही लैंग्वेज में देखने को मिलेगा, ये इंग्लिश में और इस साइड हिंदी में। वही जो सेम चीज़ यहाँ मेंशन किया हुआ है वैकेंसी के लिए। तो चलते हैं हम नीचे चलेंगे। यहाँ आप देख सकते हो यहाँ दो चीज़ मेंशन किया हुआ है, teaching and non teaching post group A and non teaching post group B and C. तो हमारा आप यहाँ से देख सकते हो जो टीचिंग पोस्ट है ये सारे के सारे ग्रुप ए में है और नॉन टीचिंग जो पोस्ट है ये भी सारे के सारे ग्रुप ए में है। अभी ये जो ग्रुप बी एंड सी में इसका कुछ रिक्वायरमेंट हमारे पास नहीं है, तो हमारा जो सारे के सारे जो रिक्वायरमेंट है ये ग्रुप ए पोजीशन के लिए है। तो हम यहाँ जाएंगे, ये जो पहला वाला ऑप्शन। तो चलिए चलते हैं, देखते हैं इसको। तो देखिए मैंने आपको जो दिखाया था ये वही सेम नोटिफिकेशन है। आप इसको डाउनलोड करके भी देख सकते हो डिटेल्स में। और यहाँ अप्लाई बटन में जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ आप डायरेक्ट यहाँ से अप्लाई कर सकते हो। अभी तक ये वेबसाइट रेडी नहीं हुआ है, तो यहाँ और दस परसेंट दिखा रहे हैं, नाइन्टी परसेंट हो गया है। मुझे लग रहा है आज या कल से ये शुरू हो जाएगा। तो आप यहाँ जाकर डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हो। तो फ्रेंड्स ये था डिटेल्ड रिक्वायरमेंट। यदि आपको ये अच्छा लगा और आपको टीचर से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए, study related, jobs related, career related, तो हमारा चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, all the best.